नमस्कार देवी और देवताओं, मैं जीत आपका स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल Computer Baba पर। nestjs की इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कि क्लाइंट जब डेटा भेजता है server को तो उस डेटा को हम लोग कैसे एक्सेस करते हैं, उसके साथ कैसे काम करते हैं nestjs के अंदर। क्लाइंट कैसे भेजता है डेटा, या तो ब्राउज़र में फॉर्म के थ्रू भेज रहा होगा या फिर आप पोस्टमैन वगैरह के थ्रू, किसी भी माध्यम से डेटा जब भेजता है बॉडी के अंदर जो हमारा क्लाइंट होता है server को, तो उस डेटा के साथ हमें कैसे काम करना होता है, उस बॉडी को कैसे एक्सेस करना होता है। यूज़र्स नाम का जो हमारा कंट्रोलर है, जो कि यूज़र्स नाम के राउट के लिए चलने वाला है, इसमें एक रिक्वेस्ट हैंडलर बना लेता हूँ मैं, जो कि पोस्ट रिक्वेस्ट को हैंडल करेगा, जिसकी मदद से मैं कुछ डेटा सबमिट करना चाहता हूँ। यहाँ पर मैंने पोस्ट रिक्वेस्ट के लिए एक रिक्वेस्ट हैंडलर बना लिया है, जो कि है स्लैश वीडियो वाला, कि यूज़र स्लैश वीडियो पे कोई पोस्ट रिक्वेस्ट डालेगा तो हम यहाँ पे कुछ काम करेंगे, उस डेटा को एक्सेस करेंगे, उसके साथ जो भी हमें चीज़ें करनी है। और रिटर्न में हम लोग उसको क्या कर देंगे, सक्सेस भेज देंगे कि आपका डेटा सबमिट हो चुका है। इस तरीके से कुछ मैं json ऑब्जेक्ट उसको ट्रांसफ़र कर दूंगा। अब ये जो डेटा आएगा हमारे पास क्लाइंट साइड से, ये रिक्वेस्ट बॉडी के अंदर आएगा, तो रिक्वेस्ट बॉडी को हमें एक्सेस करना होगा ताकि उस डेटा के साथ हम लोग काम कर सकें। जैसा कि एक्सप्रेस या fastify में हम करते ही हैं कि जो भी डेटा क्लाइंट भेजता है तो रिक्वेस्ट डॉट बॉडी के थ्रू हम लोग एक्सेस कर लेते हैं, बॉडी पार्सर उसे पार्स कर देता है और फिर हम लोग उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पर हम लोग इस्तेमाल करेंगे एक डेकोरेटर जिसका नाम क्या होता है, बॉडी डेकोरेटर। और ये बॉडी डेकोरेटर भी हमारे पास कहाँ से आता है, nestjs कॉमन में से आ जाता है। ये जो बॉडी डेकोरेटर है इसके थ्रू हमें रिक्वेस्ट डॉट बॉडी वाली जो प्रॉपर्टी है वो मिल जाती है। nestjs इंटरनली बॉडी पार्सर का इस्तेमाल कर रहा होता है, वो आपके लिए पार्सिंग कर देता है उस डेटा की जो भी आपके पास क्लाइंट ने भेजा है। बस हमें ये बॉडी डेकोरेटर यूज़ करना होता है और वो डेटा हमें मिल जाता है। मैं यहाँ पे कह सकता हूँ कि रिक्वेस्ट का जो हमारे पास डेटा है, इस आर्ग्यूमेंट को नाम दे देते हैं हम लोग रिक्वेस्ट डेटा, और इसकी जो डेटा टाइप रहेगी मैं कह देता हूँ एक रिकॉर्ड रहेगा, मतलब की वैल्यू का पेयर आएगा हमारे पास। कॉन्सोल पे एक बार इसको प्रिंट करके देखते हैं, जो भी रिक्वेस्ट डेटा हमारे पास आ रहा है, बॉडी आ रही है। पोस्टमैन में मैं यहाँ पर पोस्ट रिक्वेस्ट करूँगा इस राउट पे यूजर स्लैश वीडियो वाले पे। बॉडी में मैं रो डेटा भेजने वाला हूँ जो json टाइप का रहने वाला, मतलब मैं क्या कर रहा हूँ, json भेज रहा हूँ यहाँ पे server को json ऑब्जेक्ट एक भेज रहा हूँ। इसको जब मैं सेंड करता हूँ सक्सेस ट्रू आ रहा है, और यहाँ पर कॉन्सोल पे हमें server साइड पे रिक्वेस्ट बॉडी जो है वो मिल जा रही है, वो डेटा हमें मिल रहा है। देखिए जो अभी हमने टेक्निक देखी उसमें सिर्फ अभी आप json जो है वही सेंड कर सकते हो क्लाइंट साइड से और ये रिसीव कर पा रहा है। अगर मान लीजिए फॉर्म डेटा टाइप को कुछ आपको चीज़ें भेजनी हो, जैसे कि हम लोग यूजुअली करते हैं, इसके अंदर क्या होता है बाइनरी डेटा भेज सकते हो आप, जैसे इमेजेस वगैरह, तो उसके बारे में अलग से हम लोग स्टडी करेंगे। लेकिन अभी हमें जो स्टडी करना था वो ये था कि जब आप क्या कर रहे हो, U R L encoded form में भेज रहे हो डेटा, मैं वो वाला भी करके दिखा देता हूँ। U R L encoded यहाँ पर कर देते हैं नेम, टैग दे देते हैं, सेंड करता हूँ तो ये हमारे पास रिसीव हो गया। तो या तो आप यूआरएल इनकोडेड फॉर्म में भेज सकते हो या फिर जैसा कि अभी हमने करके भेजा json फॉर्मेट में। दूसरा जो फॉर्म डेटा टाइप का रहा वो अगले वीडियोस में हम लोग देखेंगे। अभी आपको सिर्फ इतना जानना था कि बॉडी जो json टाइप की है वो यूआरएल इनकोडेड है, वो आप कैसे इसमें रिसीव कर सकते हो। ये जो बॉडी नाम का डेकोरेटर हमारे पास है, चाहूँ तो मैं इसमें स्पेशली कह सकता हूँ कि मुझे स्पेसिफिक की एक्सट्रैक्ट करनी है। जैसे मैं कह देता हूँ इसको कि नेम ही मुझे एक्सट्रैक्ट करना है, तो इसकी जो डेटा टाइप हो जाएगी वो सिर्फ स्ट्रिंग हो जाएगी। जैसे लास्ट वीडियो हमने क्वेरी पैरामीटर्स वगैरह देखा था, वैसा ही है कि अगर आप स्पेसिफिक की इसमें से कोई एक्सट्रैक्ट करना चाहते हो तो। और जब इसको मैं सेव करके रन करता हूँ, सेंड किया मैंने, तो स्पेसिफिक की ही हमारे पास जो उसकी वैल्यू थी वो मिल गई। डेटा टाइप देना वैसे सही रहता है, आप डेटा टाइप देते हो तो आपके लिए सहूलियत हो जाती है कि किस तरह का फॉर्मेट है आपका डेटा का, वो सही रहता है। तो ये बॉडी जो डेकोरेटर है इसमें चाहो तो आप स्पेशल की दे सकते हो जिसको एक्सट्रैक्ट करना है, या फिर आप पूरा का पूरा इसको इस्तेमाल में ला सकते हो, जो भी पूरी बॉडी आ रही है उसका की वैल्यू पेयर आपको इसमें मिल जाता है। क्योंकि हम लोग डेटा टाइप की बात कर रहे हैं तो अभी मैंने रिकॉर्ड के साथ इसको इस्तेमाल किया था जो typescript का हमारे पास होता है की वैल्यू पेयर के लिए, लेकिन सही ये रहेगा कि मैं इसकी डेटा टाइप भी मैंशन कर दूँ। तो मैं यहाँ पे क्लास या फिर एक इंटरफेस बना सकता हूँ कि वीडियो DTO। ये DTO क्या होता है? Data transfer object. ये एक तरह की नोटेशन होती है जिससे हम लोग समझ सकते हैं कि डेटा ट्रांसफर के लिए ये चीज़ हम लोग इस्तेमाल करने जा रहे हैं, ये फॉर्मेट इस्तेमाल करने जा रहे हैं। ये एक अच्छी प्रैक्टिस है। बाकी DTOs के बारे में आगे मैं ज़रूर डिस्कशन करूंगा, अभी सिर्फ आपको समझाना चाहता हूँ कि ये नोटेशन है सिर्फ एक। इसमें मैं कह रहा हूँ कि एक तो नेम आएगा हमारे पास और हमारे पास आएगा एक टैग जो कि स्ट्रिंग होगा। तो रिकॉर्ड की बजाय मैं यहाँ पे कर सकता हूँ वीडियो DTO। ये देखिए यहाँ पे मैंने सिर्फ ये डेटा टाइप लगाई है, यहाँ पे कोई रिस्ट्रिक्शन या वैलिडेशन नहीं लगाई इसके ऊपर कि डेटा मेरा इसी फॉर्मेट का होना चाहिए। इसके अलावा कुछ और भी चीज़ इसमें हो सकती हैं, ये सिर्फ अपनी सहूलियत के लिए मैंने यहाँ पे लिखा है। आगे जाके वीडियोस में हम लोग जब देखेंगे कि पाइप का इस्तेमाल करके वैलिडेशन वगैरह कैसे लगा सकते हैं हम लोग, कि प्रॉपर उसी फॉर्मेट का डेटा होना चाहिए, तो वो ज़्यादा काम की चीज़ होगी। अभी सिर्फ हमें बॉडी को समझना था। तो इससे फ़ायदा ही होगा ना कि रिक्वेस्ट डेटा डॉट नेम मैं ऐसे कर सकता हूँ, रिक्वेस्ट डेटा डॉट टैग ऐसे कर सकता हूँ, स्पेसिफिक कीज़ वगैरह निकाल सकता हूँ, आसान रहेगा फॉर्मेट करना डेटा को। पर फिर वही बात कि वैलिडेशन नहीं है ये डेटा की कि भाई यही कीज़ हो, इसके अलावा दूसरी कीज़ भी हो सकती हैं आपके पास। अब मैं करता हूँ सेंड, तो यहाँ पे हमारे पास टैग जो है अनडिफाइंड आ रहा है। क्यों? क्योंकि हमने क्या किया है, json फॉर्मेट में डेट ही भेजी। यही चीज़ मैं आपको बताना चाह रहा था कि कोई वैलिडेशन नहीं है प्रॉपर ये। यहाँ पर कहने को मैं ये भी कह सकता हूँ कि डेट भी हमारे पास हो सकती है। तो अगर मैं इसको यहाँ पे डेट करता हूँ तो डेट आ रही है। ये था कि बॉडी के साथ आप कैसे काम कर सकते हो। रिक्वेस्ट बॉडी जो आ रही होती है, आपको सिर्फ बॉडी डेकोरेटर को लेना है, बॉडी डेकोरेटर से आपको की वैल्यू का पेयर मिल जाएगा। यूआरएल इनकोडेड के लिए काम कर लेगा और json फॉर्मेट के लिए कर लेगा। अगर आपको बाइनरी डेटा भेजना है, फाइल्स वगैरह भेजनी है, फॉर्म डेटा भेजना है, उसके लिए स्पेसिफिक वीडियो मैं जरूर बनाऊंगा। नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम लोग एक कंप्लीट एग्जाम्पल देखेंगे जहां पे हम लोग बॉडी का इस्तेमाल करेंगे, क्वेरी पैरामीटर्स का, पैरामीटर्स का, गेट, पोस्ट, पुट, मतलब एक कंप्लीट रिसोर्स जो होगा यूजर्स वाला, वो मैं आपको बना के दिखाने वाला हूँ। उससे आपको एक बहुत अच्छा आइडिया मिल जाएगा जो अभी तक हमने टॉपिक स्टडी करे थे कि उनका एक्चुअल प्रैक्टिकली आप कैसे इस्तेमाल कर सकते हो, एक ओवरव्यू आपको अच्छे से मिल जाएगा। आशा करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आएगी, तो वीडियो को लाइक करते हुए जरूर जाना। कमेंट में आप अपने विचार भी मुझे बताएं कि ये सीरीज़ कैसी जा रही है, ये वीडियोज़ का जो कंसेप्ट हैं वो आपको समझ आ रहे हैं कि नहीं आ रहे, फीडबैक जरूर मुझे दें। वीडियो को शेयर भी करना, चैनल को सब्सक्राइब भी करें, बेल आइकन को भी दबाएं ताकि आपको नोटिफिकेशंस मिलते रहें। आप मुझे ट्विटर पे फॉलो कर सकते हैं, डिस्कॉर्ड में हमारी कम्युनिटी है, वहाँ मुझे आप ज्वाइन कर सकते हैं, डिस्कशंस के लिए मैं अवेलेबल हूँ। मैं मिलता हूँ जल्दी आपसे नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।